नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 29 जुलाई 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपका काफ़ी ज़्यादा टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है। अपने विचारों में उलझ सकते हैं, कोई उलझन आपको परेशान कर सकती है और ये कोई इमोशनल इशू हो सकता है जो काफ़ी लंबे समय से आपके जीवन में चला आ रहा हो। लेकिन अब आपको चिंता करने की फ़िलहाल ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि अगर आप इसको दोहरे पर्सपेक्टिव से या दूसरे नज़रिए से देखेंगे तो उसका समाधान या सोल्यूशन आप ही के सामने है। इसीलिए आज का दिन महत्वपूर्ण माना जा सकता है, जो सारी सिचुएशंस को आपको कंट्रोल में करके आगे बढ़ने की आज के दिन प्रेरणा देता हुआ जाएगा। और ठंडे दिमाग से दूसरे पर्सपेक्टिव से अगर इस प्रॉब्लम को देखेंगे तो आज के दिन आपको इसका सोल्यूशन भी मिलेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपके लिए अनुकूल परिस्थिति बनी हुई है वृश्चिक राशि वालों। कार्य क्षेत्र में सफलता, पराक्रम में वृद्धि, रिकग्निशन, उच्च अधिकारियों से आपको सराहना, कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी आज के दिन मिल सकती है। साथ ही साथ आज के दिन आपके द्वारा किया गया कोई भी कार्य सामाजिक अगर दृष्टिकोण से देखें तो आपके लिए प्रतिष्ठा का कोई ना कोई कारण बन सकता है। समाज सेवा में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं या करते हैं या एनजीओ सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उनके लिए आज के दिन पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। परिवार में भी छोटी मोटी गेट टुगेदर हो सकती है जो आपके जीवन में चल रहे किसी छोटे स्ट्रेस को बैलेंस आउट कर सकती है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। सामान्यतः परिस्थिति रहेगी धनु राशि वालों, हालांकि सेकंड हाफ के बाद आपको थोड़ा सा स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की जरूरत है। स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। मन को शांत रखिए, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करिए, आगे चलते चलिए, आपको अपनी परिस्थिति में खुद ब खुद चेंज होता हुआ दिखाई देगा। कुछ नया काम आपके सामने आ सकता है जो आपकी व्यवस्था या अगर देखूं व्यस्तता को और बढ़ा सकता है, यानी कि आप बिजी हो सकते हैं और उस काम को करने की व्यवस्था यानी कि जो प्रोसेस आपको डिज़ाइन करना है वो आप स्ट्रैटेजी के तहत चलें तो ज़्यादा पॉजिटिव माना जाएगा। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। परिस्थितियां मकर राशि वालों आपके लिए भी सही रहेंगी। हालांकि परिवार के किसी सदस्य के साथ आपका मनमुटाव हो सकता है, तो मन को आपको शांत रखना है आज के दिन। छोटी मोटी परिस्थिति को लेकर मन को उचाट ना करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। लंबे समय से चल रहा कोई अगर आपका पारिवारिक तनाव होगा जो कोर्ट केस में जाने वाला होगा, उससे पहले ही आज के दिन आपको रास्ता दिख सकता है। और परिवार के किसी ऐसे सदस्य का आपको आज के दिन सहारा लेना चाहिए जो आपके परिवार में सबको साथ लेने का विचारधारा को फॉलो करता हुआ चलता हो। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आपके लिए सिचुएशन सही है, मन आपका शांत है। आज आप अपने लिए बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन आपकी अटेंशन आज के दिन डाइवर्टेड रहेगी। तो आज के दिन आपको अपने मन पे को काबू करने की कोशिश करनी चाहिए। कोई इमोशनल इशू अगर आपको परेशान कर रहा है तो उसको पहले समझने की कोशिश करें कि नेगेटिविटी कहाँ से आ रही है और किसी व्यक्ति विशेष से सलाह लें, सुझाव लें जो आपको इस परिस्थिति से निकाल सकता है। कहने का मतलब ये है कि किसी एक इमोशनल इशू की वजह से आज के दिन आप अपना पूरा वेस्ट कर सकते हैं। इस सेकेंड हाफ के दौरान आपको ज़्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन लग सकती है, जिसका समाधान आपके सामने ही हो सकता है अगर आप किसी से परामर्श लेते हो।
बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपकी सिचुएशंस मीन राशि वालों बिल्कुल ठीक है, मन आपका शांत है, सामान्यतः परिस्थिति चलेगी, कुछ उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। परिस्थितियां भी आपके लिए अनुकूल हैं, वातावरण भी परिवार का ठीक रहेगा, कुछ नया क्रिएट कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल में भी आज के दिन इजाफा होते हुए देखेंगे। नई डील, नई सिचुएशन आ सकती है। जॉब चेंज करने के लिए इच्छुक जो लोग थे उनके सामने भी आज के दिन पॉजिटिविटी या कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है। साथ ही साथ आज के दिन आपका कोई मेंटोर आपको कोई एक महत्वपूर्ण सलाह, सूचना, संकेत या निर्देश दे सकता है जो आपके जीवन में चल रही करंट सिचुएशन को और पॉजिटिव बना सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।